Diabetic foot एक ऐसी बीमारी है जो डायबिटिक पेशेंट्स जिनकी बहुत लंबे अरसे से डायबिटीज़ चल रही है, जिसका कोई कंट्रोल नहीं है, उनके पैरों में ज़ख्म हो जाना, उनके पैरों में सुन्नपना हो जाना, उनके पैरों में नसों में दिक्कत हो जाना, इसकी वजह से पैरों में diabetic foot इन्फेक्शन हो जाता है। और एक दफ़ा ये diabetic foot इन्फेक्शन हो जाता है तो ये एक नासूर बन सकता है और अगर अनकंट्रोल्ड रहा तो ऐसे पैर की एम्पुटेशन यानी पैर कटने की नौबत भी आ सकती है। डायबिटीज़ में पैर की खून की नसों में थक्का जम जाता है जिसके कारण वो बंद हो जाती हैं। डायबिटीज़ की वजह से तार की नसें जो नर्व्स होती हैं, जो दिमाग से चल के सारी बॉडी में फैलती हैं, वो नसें भी खराब हो जाती हैं। उनकी खराबी होने की वजह से पैरों में सुन्नपना आ जाता है, पैरों में सेंसेशन नहीं होती, पैर का ठंडा गर्म पता नहीं लगता, पैरों में दर्द नहीं होता। और जब दर्द नहीं होता तो अगर कोई ज़ख्म हो जाएगा तो वो ज़ख्म के बारे में पेशेंट को पता ही नहीं लगता और वो ज़ख्म बड़ा होता रहता है और वो एक बहुत बड़ा नासूर बन के पैर कटने की नौबत भी आ सकती है। तो अगर पैर सुन्न हो रहा है, पैर में दर्द नहीं है, पैर में तकलीफ है और ज़ख्म है, तो इमीडिएटली अपने डॉक्टर से मिलें और इस diabetic foot का तुरंत इलाज कराएं। Diabetic neuropathy यानी डायबिटीज़ की वजह से जो तार की नसें जो दिमाग से चल के सारे शरीर में नसें फैलती हैं, जिससे हमें सुन्नपना पता लगता है, नसों का सेंसेशन पता लगती है, दर्द पता लगता है, ठंडा गर्म पता लगता है, ये नसें अगर डैमेज हो जाएं तो ये सारी सेंसेशंस गायब हो जाएंगी, ये कभी पता नहीं लगती। जब पता नहीं लगती तो अगर कोई चोट लग जाए, कोई रगड़ लग जाए, कोई जूता काट ले या कोई भी ऐसी परेशानी हो जाए जिससे हमें जख्म बन जाए पैर में, वो जख्म फिर भरता नहीं, इसको diabetic neuropathy कहते हैं। डायबिटीज़ की वजह से तार की नसें शरीर में बहुत सारे अंगों में भी अफेक्ट हो जाती हैं। पेट की नसें, जानकर अचंभा होगा आपको, हमारे पेट में भी नसें होते हैं जिसके कारण हमारा पेट जब हम खाते हैं तो खून को वो आगे चलाता है और उससे वो पाचन शक्ति बढ़ती है। लेकिन अगर डायबिटीज़ की वजह से ये तार की नसें, डायबिटीज़ की वजह से जो पेट की नसें हैं वो अगर डैमेज हो जाएं तो पेट पंप करना मुश्किल बंद हो जाता है और खून खाना वहीं खड़ा रहता है, उससे पेट में गैस ज़्यादा बनती है, पेट में अफारा आ जाता है और पेट में बहुत ज़्यादा तकलीफ और दिक्कत हो जाती है। ऐसे केसेस में जिसको गैस्ट्रोपेक्सी बोलते हैं, डायबिटिक गैस्ट्रोपेक्सी, ये कुछ तकलीफ़ें हैं जो डायबिटीज़ की वजह से पेट की नसें खराब हो जाने से हो जाती हैं। Diabetic neuropathy पता कैसे लगती है? जब आप चप्पल पहने पहने, जूते पहने पहने बिस्तर में चढ़ जाएं, आपको लगता है कि आपने जूते उतार दिए, चप्पल उतार दिए या पहने नहीं है, लेकिन आपने पहने हुए हैं और आप अगर पहने पहने अगर बिस्तर में में चले जाएं, तब ये हम कह सकते हैं कि आपको ये सेंस ही नहीं है आपके पैरों को कि आपने चप्पल या जूता पहना हुआ है। ये कई दफ़ा बहुत पहला लक्षण होता है diabetic neuropathy का। डायबिटीज़ की जो न्यूरोपैथी है इसका कोई प्रिवेंशन नहीं है, इसको हम रोक नहीं सकते। अगर ये होनी है तो होके रहेगी, लेकिन हाँ, अगर हम अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल रखते हैं, अपना खान पान सही रखते हैं, एक्सरसाइज पूरी करते हैं, पैरों की देखभाल करते हैं, पैरों में कोई चोट नहीं होने देते या चोट लगने नहीं देते, तो ऐसे केसेस में हम डायबिटीज़ की इस न्यूरोपैथी से कुछ हद तक अपने आप को बचा सकते हैं। Diabetic neuropathy का कोई कड़क इलाज नहीं है, कोई ऐसी दवाई, गोली, इंजेक्शन या ऑपरेशन नहीं है जिसके करने या कराने से आपकी diabetic neuropathy क्योर हो जाए। हाँ, इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, जिसके लिए डायबिटीज़ का कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। डायबिटीज़ का कंट्रोल प्लस सही टाइम पे खाना, एक्सरसाइज करना और अपने पैरों की देखभाल वगैरह करना, इससे हम अपनी diabetic neuropathy को जहाँ तक हो सकता है कंट्रोल में रख सकते हैं। Diabetic foot के पेशेंट्स क्या करें क्या ना करें। करें अपने पैरों की देखभाल करें, अपने पैरों की रेगुलर चेकअप, ताकि ये देखना हो कि कभी कोई ज़ख्म तो नहीं है, कभी कहीं चोट तो नहीं लगी, पैर सुन्न तो नहीं हो रहे या पैरों में कोई छाले वगैरह तो नहीं पड़ गए, पैरों में सूजन तो नहीं है। इस चीज़ का खास ख्याल रहे और इसका मुआयना रोज़ाना करते रहें। नहीं करने वाली चीज़ ये है कि डायबिटीज़ कंट्रोल रखनी है, डायबिटीज़ हमेशा कंट्रोल रहनी चाहिए, एक्सरसाइज रेगुलर करते रहें, वज़न नहीं बढ़ना चाहिए, पैरों पे बहुत ज़्यादा टाइट जूते नहीं पहनने चाहिए, आपको अपने वेल फिटिंग प्रॉपर अच्छे जूते, सॉफ्ट जूते, कपड़े के जूते प्रेफरेबली पहने, लेदर के टाइट शूज़, बहुत ज़्यादा पॉइंटेड शूज़ ना पहने जिससे पैरों में कोई ज़ख्म वगैरह हो जाए। अगर ऐसा आप करेंगे तो आप अपने आप को डायबिटीज़ और डायबिटीज़ न्यूरोपैथी से बचा सकते हैं।